हाँ, मल त्याग करने के बाद नहाना। और जो बहुत लोग देखता हूँ मैं, नहा धो के शाम को नाखून काट रहे हैं या ये कर- दाढ़ी बना रहे हैं या ब्रश कर रहे हैं और फिर ऐसे घूम रहे हैं, सब कुछ छुछा रहे हैं। हाँ, ये कदाचार है, सदाचार नहीं है। नाखून, ब्रश, वो शास्त्र में लिखा गया कि आपने तो मुख मार्जन भी किया है तो नहाना पड़ेगा। हम्म, इसलिए जब भी नहाने जाएं सुबह या शाम, ब्रश नाखून काट के बाथरूम में करके नहा के फ्रेश होकर निकलना चाहिए। मल त्यागने के बाद नहाना चाहिए। हाँ, नहीं तो हम लोग मल त्यागने के बाद अगर कोई भी चीज़ छूते हैं वो अपवित्र हो जाता है, तमोगुण का प्रभाव हो जाता है। और तमोगुण का प्रभाव जितना घर में बढ़ेगा उतना अशांति, उतना अलक्ष्मी, उतना दरिद्रता रहेगा, उतना रोग, दुख, शोक, चिंता रहेगा। ये हमेशा रखिए, ये ध्यान रखिएगा, ये विज्ञान है। हमारे धर्म में जो शुद्धता दिया गया है वो बहुत बड़ा साइंस है, क्योंकि हमारा धर्म सिर्फ बॉडी मेंटेन करना सिखाता नहीं है, सिखाता है चेतना मेंटेन करना। हम्म, चेतना मेंटेन करना बहुत बहुत जरूरी है। कुत्ता पालना घर में, कुत्ते के साथ एकदम, आ, संलग्न होके, आ, क्योंकि कुत्ता तो मल त्याग करके नहाता नहीं है। आप टच करोगे, आप खाना पकाओगे, आप चेतना दूषित रहेगी। हम्म, तो ये सब चीज कभी भी हमारे धर्म में कभी भी इसका अलाउ नहीं किया गया है। सबके लिए रिस्पेक्ट है, सबके जगह पे है रिस्पेक्ट। हाँ, जिसका जो स्थान है उसको उस स्थान में शोभा देता है, उसका रिस्पेक्ट है, उसका एक वैल्यू है। क्योंकि आपकी चेतना बदलने से आपको शायद पशु योनि में जाना पड़े, बहुत खतरा है मृत्यु के बाद। तो इस विज्ञान को हमेशा हर एक्टिविटी में भी ध्यान रखा गया है कि क्या करने से चेतना शुद्ध रहेगी और इसका अधपतन नहीं होगा। क्योंकि सनातन धर्म मनुष्य जीवन को हायर प्लेटफॉर्म ले जाने का धर्म है। क्योंकि आप कितने योनि पार करके मनुष्य धर्म, मनुष्य योनि में आए हो, अभी इससे ऊपर जाने का जो है, इसकी इस योनि को यूज करके आप इससे ऊपर लोक में जा सकते हो, उसका विद्या है ये सनातन धर्म। और बाकी जो अधर्म चल रहे हैं वो इससे नीचे जाने का विद्या है। या modern culture, modern civilization, late late तक नहाना, बहुत लोग ब्रश करके टट्टी करके घूमते रहते हैं घर में, छूछा के वही खा रहे हैं, फिर बारह बजे जाके नहा रहे हैं।
तो ये सब म्लेच्छ यवनों का कल्चर है जो पता नहीं कैसे हमारे धर्म में घुस गया। हाँ नहीं, किचन में तो घुसना नहीं चाहिए बिना नहाए सुबह, ब्रश सब कुछ करो, नहा धो के नया कपड़ा में किचन में घुसना चाहिए। मेरी माँ का मैंने देखा है हमेशा, मेरी माँ सुबह सुबह कभी किचन में किचन घुसने नहीं देती थी, खुद नहा के अंदर। हाँ, किसी को किचन में घुसना नहीं चाहिए। किचन जो चीज़ है वो चेतना, आपका चेतना किचन में तैयार होता है एक्चुअली। वहाँ खाना पकाया नहीं जाता, वहाँ से आपका चेतना पकाया जाता है। हाँ, तो ये सब जो चीज़ है संगमार्जनी, इसलिए महाप्रभु लीला करके ही दिखा रहे हैं कि मेरे अपना चित्त भी शुद्ध करो और बाहर भी शुद्ध करो। हम्म। इससे आप, आपको एक माइंड का एंगेजमेंट मिलेगा, आपका मन शुद्ध होगा, आपका वातावरण शुद्ध होगा, आप शुद्ध होंगे, परिवेश शुद्ध होगा। हाँ, पता नहीं मुझे ये आश्चर्य लगता है कि बहुत लोग नहाना पसंद नहीं करते हैं, गर्मी में भी पसीने में बदबू मार रहा है फिर भी नहाएंगे नहीं। नहाने बोलने से माने ऐसे पता नहीं ऐसे गरम तेल में कढ़ाई में उतरना पड़ेगा उसको। हाँ, तो ये चेतना का उनको खुद के अंदर इसका अनुशोचना होता है कि चेतना कहाँ जा रहा है, किस जगह पे जा रहा है चेतना, क्या ऐसा स्वभाव हो जा, हो गया है। हाँ, तो भक्त अगर बनना है तो पहले तो ये, ये सबसे बड़ा चीज है चेतो दर्पण मार्जनम, और शुरुआत होता है यहाँ से। हम्म। हमारे ISKCON में एक कोर्स किया जाता है, वो है पर्सनालिटी डेवलपमेंट। उसमें एक, एक, एक सेक्शन पढ़ाया जाता है या सिखाया जाता है, वो है सेल्फ मैनेजर, खुद को मैनेज करना। उसमें यही चीज सिखाया जाता है। जो खुद को मैनेज करने में असमर्थ है वो क्या किसी के लिए क्या कर लेगा, वो संभव नहीं है। हम्म। तो महाप्रभु इस सेवा, इस घटना के माध्यम से ये शिक्षा दे रहे हैं। आप लोग भी जितने भक्त हैं सब ये वैष्णव सदाचार में ये जो क्लीनलीनेस है, इसका जो, अ, दिग्दर्शन दिया गया है, इसका जो, अ, परिसीमा दिया गया है, वो आप लोग अवश्य ही सीखें, सीखना जरूरी है और हृदय से पालन कीजिए। ये पहले पहले थोड़ा लगता है और, लेकिन बाद में इसका आदत हो जाता है ऐसा, बाद में इसकी तरह से आप रह नहीं सकते ऐसे। हम्म। करना चाहिए अगर आप खुद को शुद्ध होना है, भगवत धाम जाना है, और अगर फिर इसी योनि में लौट के आना है या DHANBAD में लौट के आना है मरने के बाद, तो आपका मन मर्जी कीजिए, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन आपको जिसको जिसको उद्धार होना है, भगवत धाम जाना है, उसको तो ये पालन करना है। हम्म।
नान्ना पंथा विद्यते है ना, और कोई रास्ता नहीं है। तो बहुत लोग खड़े हुए थे इंद्रद्युम्न सरोवर से कलशों में पानी ला के खड़े हुए थे, वेट कर रहे थे महाप्रभु कब बुलाएंगे हम लोग को तो हम लोग आएंगे। जैसे महाप्रभु ने कहा कि आ जाओ, अभी पानी, दो बार झाड़ू हो गया, अभी पानी, सुंदर झाड़ू मार दिया, उसके ऊपर पानी से प्रक्षालन कर रहे हैं। तो महाप्रभु मंदिर वेदी सब साफ कर रहे हैं और पानी का छापड़ा माने पानी को उछाल उछाल के सीलिंग में फेंक रहे हैं। तो सीलिंग जो है उसको धो रहे हैं महाप्रभु और सब भक्त लोग। तो कोई कोई तो महाप्रभु को पानी ला के उनके हाथ में बोल रहा है कृष्ण कृष्ण पानी लो, और कोई कोई चालाकी करके क्या कर रहा है कि महाप्रभु के पाँव में पानी डाल दे रहा है, हम्म, चरणामृत, डायरेक्ट चरणामृत ले ले रहा है। केह लुकाइया करे সেই জল पान, केह मागिलय केह अन्य करे दान। कि वो जो चरणामृत है वो तुरंत दे के पी ले रहा है और कोई चरणामृत को फिर बांट रहा है। हम्म। ঘর ধুই প্রণালিকায় জল ছাড়ি দিল, সেই জলে প্রাঙ্গণ সব ভরিয়া রহিল। নিজ বস্ত্রে কইল প্রভু গৃহ সংমার্জন, মহাপ্রভু নিজ বস্ত্রে মাজিল সিংহাসন। শতঘট জলে হইল মন্দির মার্জন, মন্দির শোধিয়া কইল যেন নিজ মন। নির্মল শীতল স্নিগ্ধ করিল মন্দিরে, আপন হৃদয়ে যেন ধরিল বাহিরে। শত শত জন জল ভরে সরোবরে, ঘাটে স্থান নাহি কেহ কূপে জল ভরে। পূর্ণ কুম্ভ লইয়া আইসে শত ভক্তগণ, শূন্য ঘট লইয়া যায় আর শতজন। নিত্যানন্দ অদ্বৈত স্বরূপ ভারতীপুরী, ইহা বিনা আর সব আনে জল ভরি। ঘটে ঘটে ঠেকি কত ঘট ভাঙি গেল, শত শত ঘট লোক তাহা লইয়া আইল। জল ভরে ঘর ধোয়ে করে হরিধ্বনি, কৃষ্ণ হরি ধ্বনি বিনা আর নাহি শুনি। কৃষ্ণ কৃষ্ণ কহি করে ঘটের প্রার্থন, কৃষ্ণ কৃষ্ণ কহি করে ঘট সমর্পণ। যেই যেই কহে সেই কহে কৃষ্ণ নাম, কৃষ্ণ নাম হইল সংকেত সব কামে। যেই যেই কহে সেই কহে কৃষ্ণ নামে, কৃষ্ণ নাম হইল সংকেত সব কামে। প্রেমাবশে প্রভু কহে কৃষ্ণ কৃষ্ণ নাম, একলে প্রেমাবেশে করে শতজনের কাম। শতহস্ত করেন যেন খালন মার্জন, প্রতিজন পাশে যাই করান শিক্ষণ। ভালো কর্ম দেখি তারে করে প্রশংসন, মনে না মিলিলে করে পবিত্র ভর্সন। তুমি ভালো করিয়াছ শিখাহ অন্যেরে, এই মত ভালো কর্ম সেই যেন করে। এ কথা শুনিয়া সবে সংকুচিতা হইয়া, সংকুচিত হইয়া ভালো মতে করে কর্ম সবে মন দিয়া। তবে প্রক্ষালন কইল শ্রীজগমোহন ভোগ মন্দির আদি তবে কইল প্রক্ষালন। নাটশালা ধুইয়া ধুইল চত্বর প্রাঙ্গণ, পাকশালা আদি করি করিল প্রক্ষালন। মন্দিরে চতুর্দিক প্রক্ষালন কইল, সব অন্তঃপুর ভালো মতে ধোয়াইল। হেনকালে গৌড়িয়া এক সুবুদ্ধি সরল প্রভুর চরণ যুগে দিল ঘট জল। সেই জল লইয়া আপন পান কইল, তাহা দেখি মহাপ্রভুর মনে রস হইল। যদ্যপি গোসাই তারে হইয়াছে সন্তোষ, ধর্ম সংস্থাপন লাগি বাহিরে মহারস। শিক্ষা লাগি স্বরূপে ডাকি কহিল তাহারে, এই দেখো তোমার গৌড়িয়ার ব্যবহারে। ঈশ্বর মন্দিরে মদ মোর পদ ধোয়াইল, সেই জন আপনি লইয়া পান কইল। এই অপরাধে মোর কাহা হবে গতি, তোমার গৌড়িয়া করে এতেক দুর্গতি। তবে স্বরূপ গোসাই তারে ঘাড়ে হাত দিয়া ঠেকা মারি পুরীর বাহির রাখিলেন লইয়া। পুনঃ আসি প্রভুর পায়ে করিল বিনয়, অজ্ঞে অপরাধ ক্ষমা করিতে জুয়ায়। তবে মহাপ্রভুর মনে সন্তোষ হইল, সারি করি দুই পাশে সবারে বসাইল। আপনে বসিয়া মাঝে আপনার হাতে তৃণকাকর কুটা লাগিয়া কুড়াইতে। কে কত কুড়ায় সব একত্র করিব, যার অল্প তার ঠাঁই পিঠাপানা লইব। এই মত সব পুরী করিল শোধন, শীতল নির্মল কইল যেন নিজ মন। প্রণালিকা ছাড়ি যদি পানি বহাইল, নূতন নদী যেন সমুদ্রে মিলিল। এই মত পুরদ্বার আগে পথ যত, সকল শোধিল তাহা কে বর্ণিবে কত। নিঃসঙ্গ মন্দির ভিতর বাহিরে শোধিল, ক্ষণিক বিশ্রাম করে নৃত্য আরম্ভিল। চারিদিকে ভক্তগণ করেন কীর্তন, মধ্যে নৃত্য করে প্রভু মত্ত সিংহ সম। শ্বেদ কম্প বৈবর্ণাশ্রু পুলক হুঙ্কার, নিজ অঙ্গ ধুই আগে চলে অশ্রুধার। চারিদিকে ভক্ত অঙ্গ কইল প্রক্ষালন, শ্রাবণের মেঘ যেন করে বরিশন।
মহা উচ্চ সংকীর্তনে আকাশ ভরিলা, প্রভুর উদ্দণ্ড নৃত্যে ভূকম্প হইলা। স্বরূপের উচ্চ গান প্রভুর সদা ভাই, আনন্দে উদ্দণ্ড নৃত্য করে গৌর রায়। এই মত কতক্ষণ নৃত্য যে করিয়া, বিশ্রাম করিল প্রভু সময় জানিয়া। আচার্য গোসাইর পুত্র শ্রী গোপাল নাম, নৃত্য করিতে তারে আজ্ঞা দিল গৌরধাম। প্রেমাবেশে নৃত্য করি হইলা মূর্ছিত, অচেতন হইয়া তেহা পড়িলে ভূমিত। আস্তে ব্যস্তে আচার্য তারে কইল কোলে, শ্বাসরহিত দেখি আচার্য হইল বিকলে। নৃসিংহের মন্ত্র পড়ি মারে জল ছাটি, হুঙ্কারের শব্দে ব্রহ্মাণ্ড যায় ফাটি। অনেক করিল তবু না হয় চেতন, আচার্য কান্দেন কান্দেন সব ভক্তগণ। তবে মহাপ্রভু তার বুকে হস্ত দিল, উঠো গোপাল বলি উচ্চস্বরে কহিল। শুনিতে গোপাল গোপালের হইল চেতন, হরি বলি নৃত্য করে সর্বভক্তগণ। এই লীলা বর্ণিয়াছেন দাস বৃন্দাবন, অতএব সংক্ষেপে করি করিল বর্ণন। गोपाल गुरु गोस्वामी के बारे में बोला है। तो महाप्रभु कृष्ण कृष्ण करके सब लोग एक दूसरे को मृतिका पात्र का कलश दे रहे हैं पानी भर के, जो कि इंद्रद्युम्न सरोवर से मंगाया गया था। सौ भक्त पानी ला रहे हैं और सौ भक्त खाली कलश लेके फिर पानी भरने जा रहे हैं। कभी कभी धक्का लग के एक एक पात्र गिर जा रहा है, टूट जा रहा है, तो फिर नया पात्र मंगाया जा रहा है। हाँ, और महाप्रभु अपने वस्त्रों को पोछा बना के सब मंदिर मार्जन कर रहे हैं। शीतल निर्मल निर्मल शीतल स्निग्ध करिल मंदिरे, मंदिर शोधिया कइल जेन निज मन। अपने मन जैसा भगवान ने वो श्री मंदिर मार्जन किया। पांच व्यक्ति, नित्यानंद, अद्वैत, स्वरूप, ब्रह्मानंद भारती और परमानंद पुरी, ये लोग छोड़कर बाकी सभी लोग आ, कलश से पानी लाने का सेवा कर रहे हैं। सब लोग एक संकेत से आ, एक दूसरे को आ, कलश दे रहे हैं, वो है कृष्ण कृष्ण ये लो, कृष्ण कृष्ण ये दो, तो कृष्ण कृष्ण नाम हो रहा है। तो ऐसे मंदिर का बाहर जगमोहन नाट मंदिर, अंतपुर, बेदी, रत्न बेदी सब जो है महाप्रभु ने धोया, सीलिंग धोया, सब कुछ धोया। बाहर भी जो चत्तर है, पाकशाला है, सब धो दिया महाप्रभु ने। अभी नाला जो है वो लोग वो लोग स्टॉप करके रखे हैं। प्रांगण धोया उस पानी से जो पानी निकला था। जब नाला छोड़ दिया तो लगा नया नदी जाके नाले में माने समुद्र में जाके मिला। इतना पानी इकट्ठा किया था इंद्र सरोवर से, और इतना धुलाई हुआ था। सोचिए बाहर का रास्ता जहां से जिस रास्ते में जाके रथ रथ आएगा उस रास्ता साफ किया। जिया निश्चिंग पीछे जो है निश्चिंग देव वो साफ किया, उसका पाकशाला साफ किया, सब साफ कर दिया। जैसे अपना हृदय महाप्रभु ने आ, बाहर ला दिया। शीतल निर्मल कोइलो जन निज मन, शीतल निर्मल कर दिया, ऐसे अपना मन उनका शीतल है। इसमें एक कांड हुआ कि एक गौड़ीय भक्त क्या किया, महाप्रभु के पांच चरण में पानी डाल दिया और चरणामृत पी लिया, सबको पिला दिया। महाप्रभु स्वरूप दामोदर को बुलाया, स्वरूप दामोदर देखो तेरा तुम्हारा गौड़िया आया हुआ है, देखो इसका क्या व्यवहार है, हरि मंदिर में मेरा पांव धुला दिया, मेरा क्या गति होगा। तो स्वरूप दामोदर उसका गर्दन पकड़ के बाहर रख के आया और मन ही मन तो महाप्रभु संतुष्टि हुए, लेकिन बाहर से प्रचार के लिए महाप्रभु रोष किए। और फिर स्वरूप दामोदर आके बोला कि हे महाप्रभु आप उसके प्रति उसको क्षमा कीजिए, वो गौड़ी है लेकिन सुबुद्धि है उसका, उस बुद्धि सु है, आपके चरणों के प्रति उसका श्रद्धा है, तो आप क्षमा कीजिए। तो महाप्रभु संतुष्ट हो, ठीक है जाओ। महाप्रभु सबको लेके बैठे, नीचे में सब लोग घेर के बैठे, बोला अभी चलो एक और चीज होगा। बोला क्या? अभी नूरी का कंकड़ पत्थर जो बह रहा है, बहता हुआ आया है, अभी वो उठाए चुनेंगे हम लोग। सोचिए क्या माने डिटेल सेवा, पानी से बह के जो भी और नूरी कंकड़ पत्थर जो भी आया है बाहर, अभी वो चुनना है। सोचिए तो सब लोग चुनने बैठ गए। हाँ, महाप्रभु अपने संन्यास वस्त्रों में लेके सबको चुन रहे हैं और बाहर जाके फेंका। थोड़ा विश्राम किया, जब पूरा साफ कर दिया सब कुछ, तब पहले साफ किया वस्तुओं से, अभी पवित्र कर रहे हैं हरिनाम कीर्तन से। महाप्रभु ने उद्दंड नृत्य शुरू किया, कीर्तन शुरू किया शब्द दामोदर ने मृदंग बजा के। मैं सोची पवित्रता का दो रूप है, साउंड वाइब्रेशन कब यूज हो रहा है, हरिनाम और महाप्रभु के नृत्य कीर्तन से जगह पवित्र हो रहा है, उसका वातावरण पवित्र हो रहा है। सोचिए। और उद्दंड कीर्तन किया, नृत्य किया और सब लोग देखे विस्मित हो गए। फिर इतने में आचार्य गोसाई का पुत्र गोपाल, जिसको गोपाल गुरु गोस्वामी कहते हैं, वो आया। महाप्रभु ने कहा नाचो नाचो, तो महाप्रभु के साथ नाचते नाचते वो बेहोश हो गया। उसका पिताजी देखा रही तो मर तो नहीं गया, कोई प्राण का कोई लक्षण नहीं दिखाई दे रहा है, बहुत रो रहा है, सब लोग भी दुखी हो गए। क्या हुआ? निश्चिंग का महामंत्र पढ़ रहे, उग्रंग विरंग महाविष्णु कान में।
चित्कार करके ब्रह्मांड फट जाएगा ऐसे, लेकिन फिर भी वो उठा नहीं। आचार्य रो रहा है। अभी महाप्रभु के पास सब लोग गए कि महाप्रभु देखिए क्या हो गया। महाप्रभु ने उसके बक्षस्थल पे हाथ दिया, उठो गोपाल, जोर से बोला। तो तुरंत उठ के फिर नृत्य करना शुरू कर, सब लोग हरि ध्वनि हरि हरि बोल, सब लोग आ, आ, चिल्लाने लगे। महाप्रभु ने यहाँ पे एक चीज, एक, एक सेवा का बहुत सुंदर, एक सुंदर परिहास किया है, दो परिहास किया इधर। तो जो लोग अच्छे साफ कर रहे हैं महाप्रभु बहुत खुश हो रहे हैं, उनको बोल रहे हैं, उनको आशीर्वाद दे रहे हैं। और जो लोग अच्छे साफ नहीं कर रहे हैं उनको सुंदर तरीके से व्यंग कर रहे हैं, बोला आह, क्या साफ किया है तुमने, ठीक है, लोगों को भी सिखा ऐसा साफ करना। तो जैसे ही कोई सुन रहा है ऐसे करके समझ रहा है कि अरे महाप्रभु टोन मार रहे हैं मुझे, महाप्रभु व्यंग कर रहे, तो फिर मन से और अच्छे साफ कर रहा है। फिर इधर एक व्यंग किया महाप्रभु ने कि जो कंकड़ पत्थर चुनने का जो सेवा दिया था, बोले जो जितना चुनेगा उतना उसका भक्ति बढ़ेगा, और जिसका सबसे कम कंकड़ पत्थर हुआ वो सबको फीस्ट खिलाएगा। अरे बोल, हाँ। <laughs> तो ये दंड महाप्रभु खुद, भगवान खुद निर्धारित करके गए हैं कि जो कम सेवा करता है उसको सेवा का मौका मिले ताकि उसका भी उद्धार हो। तो वही हुआ। तो यहाँ पे और भी बहुत कुछ लीला है, समय का अभाव से मैं बोल नहीं पाऊंगा, लेकिन इसके बाद सभी भक्त लोग स्नान करने गए। थोड़ा विश्राम लेने के बाद वे सभी लोग स्नान किए इंद्रद्युम्न सरोवर में, फिर सुंदर वस्त्र धारण किया, नृसिंहदेव का नमस्कार किया, उपवन गया और उद्यान में बैठे महाप्रभु के साथ। और तब वाणीनाथ महाप्रसाद लेके आया और काशी मिश्र, तुलसी परिछा, ये दो जन 500 लोग खा सके ऐसे अन्न पीठा पाना सब लेके आया उस जगन्नाथ वल्लभ गार्डन में, और सब लोग बैठ के फिर क्या किए, प्रसाद पाए। तो नाचो गाओ भक्त संगे करे करे संकीर्तन। हमारे गुरु महाराज हमेशा बोलते हैं कि कृष्ण भक्ति बहुत कठिन है। कैसे पता है आपको? नाचना है, कीर्तन करना है, थोड़ा सेवा करना है, वो भी सेवा का आनंद है, क्योंकि ये तो आ, वो सेवा नहीं है नौकरी जिसे कहते हैं, नौकर बन के नौकरी करना है, तो वो सेवा नहीं है, इसमें आनंद है। थोड़ा सेवा करना है, नाचो गाओ और भक्त संग नाचना कीर्तन करना है, गंगा स्नान करना है और प्रसाद पाना है। अब बोलो कौन कौन ये कष्ट कर पाएगा, बताओ इतना बड़ा कष्ट कौन कर लेगा? सब लोग सुनने की कष्ट है <laughs> या जीवन का परम लक्ष्य है। हम्म।
तो कृष्ण भक्ति इतना सरल है, लेकिन फिर भी दुर्मति जीवों का यहाँ पे इस भक्ति में कोई आकर्षण पैदा नहीं होता। वो आकर्षण पैदा इसलिए नहीं होता है, उसका एक कारण है, वो लोग कभी भी भक्तों के संग में आके आनंद का एक्सपीरियंस नहीं करते। जो लोग करते हैं वो अवश्य ही भक्त बनते हैं, क्योंकि सामान्य जो लोग हैं उनको तो भक्ति के भक्तों के संग का ये आकर्षण नहीं रहा। ये तो prabhupada के द्वारा इस संग दिया गया बहुत बाद में, और prabhupada के द्वारा सब जगह अवेलेबल करवाया जा रहा है, गया है, थोड़ा बहुत मात्रा, थोड़ा बहुत लोगों को उसका आस्वादन मिला तो वो लोग आ गए भक्ति में। अभी बहुत बाकी है। तो आप लोगों से मेरा विनती है, मुझे प्रचार में सहायता कीजिए, ISKCON Dhanbad के प्रचार में, ताकि सब लोगों को ये मौका मिले, सब लोगों को, आ, ये आस्वादन करने का, एक्सपीरियंस करने का एक सुजोग प्राप्त हो। हम्म, तो हम लोग सब लोगों को मिलके जो हम लोगों ने आस्वादन किया है यात्राओं में, भक्तों के संग में, हंसी मजाक में, सेवा करते हुए, इस सभी लोग को मिले तो कितना सब लोग घर घर में मंदिर बन जाएगा, सब हरिध्वनि कृष्ण नाम करेंगे। सब लोग को इस विज्ञान का जानकारी नहीं है। आप लोग को जानकारी हुआ है, आप लोग जन जन में जाके ही जानकारी दो। महाप्रभु ने कहा है कि आमार आज्ञा गुरु हुई तारो यही देश। महाप्रभु ने आपको जितने लोग भी इस DHANBad ISKCON से जुड़े हुए हैं, सभी लोग को महाप्रभु ने कृपा किया है। अब जो कृपा को शेयर करो तो आपके पास प्रचुर मात्रा में और कृपा आएगा। तो लास्ट में फलश्रुति ये है, गुंडीचा गृह मार्जन संक्षेपे कहिल, যাহা দেখি শুনি পাপীর কৃষ্ণ ভক্তি হইল। শ্রীরূপ রঘুনাথ পদে যার आश, श्री चैतन्य चरितामृत कहे कृष्णदास। तो कृष्णदास कविराज गोस्वामी कह रहे हैं कि ऐसे गुंडीचा मार्जन लीला मैंने संक्षेप में वर्णन किया है, जहां जो देखने सुनने मात्र से पापियों का भी कृष्ण भक्ति उत्पन्न होता है। तो ये फलश्रुति है। महाप्रभु ने, महाप्रभु जब नृत्य कर रहे थे तब उनके, आ, दिव्य देह में अश्व, अष्ट सात्विक विकार उत्पन्न हो रहा था और प्रेमाश्रु से भी वो मंदिर धुल गया उनके सब भक्तों के प्रेमाश्रु से। तो, तो डबल पवित्र मार्जन हो गया। हम्म।
तो धन्य है हमारा हमारा ये देश भारत भूमि, जहाँ पे हर युग युग में भगवान स्वयं आते हैं, भगवान के पार्षदों के साथ लीला करते हैं। धन्य है ये जगन्नाथपुरी धाम, जहाँ पे जगन्नाथ का अचल सचल दोनों विग्रह नित्य नवायमान लीला में मग्न है। आज भगवान का नवजौवन श्रृंगार हुआ। भगवान स्नान पूर्णिमा के बाद जो उनको ज्वर हुआ था उससे मुक्त हुए, क्वारंटाइन से भगवान बाहर आए कुछ चौदह दिन के बाद। आज नवजौवन वेश हुआ भगवान का। भगवान कृपा देने के लिए बैठे हुए हैं। कल हम लोग लाइव टेलीकास्ट देखेंगे और भगवान जय घोष करके नंदी घोष दर्पदलन तालध्वज में कल गुंडीचा रथ यात्रा आदि मंडनम, गुंडीचा में रथ यात्रा करेंगे। मणिमा मणिमा करके सब रथ यात्रा खींचेंगे। रथ यात्रा में सब भक्तगण भगवान की महिमा का जय घोष करेंगे, भगवान की महिमा को देखेंगे। और मुझे पूर्ण विश्वास है कि इसके बाद से कोरोना का, कोरोना और कोरोना का जो सिम्टम्स हैं, कोरोना का जितना भी प्रदोष है, वो वातावरण से मुक्त हो जाएगा। प्रभु जगन्नाथ बाहर आएंगे, अपने भक्तगणों को देखेंगे और कृपा दृष्टि, जैसे आ, जब काली लीला हुआ था तब उनके गोप सखा लोग उस आ, कालिंदी सरोवर के पास, यानी जहाँ पे काली नाग रहता था, काली दह पे, वहां पे गए थे। वहां पे उसका विष का प्रभाव इतना था कि ऊपर से वो वेपरेट होकर जब पानी जाता था ऊपर, तो पक्षियां भी गिर के मर जाते थे। तो उसका वेपरेशन दिन पर दिन बढ़ रहा था। तो जो बच्चे लोग गए, गोपाल लोग, तो उसका वेनोमस जो एक आ, उग्र गंध था, वो, वो विष जो आया उड़ के, उससे वो लोग बेहोश हो गए थे, मर गए थे। जब भगवान ने कालिय को दंड दिया, विष निकाला, जब भगवान तट पे आए, तब कृपा दृष्टि करके उन्होंने जीवित कर दिया सब भक्तों को, संजीवनी दे दिया। जस्ट देख के मात्र से मेरे मेरे सखा लोग का ऐसा हालत हुआ। और इसीलिए कालिय को बहुत मार मारा था, ऐसा मार मारा था कालिय के फन में से कालिय को विष क्या खाने को कालिय का खून का उल्टी हो गया था। हम्म, इतना भयंकर पद प्रहार किया था भगवान ने, इसी कारण उसके भक्तों को कष्ट दिया बोल के। हाँ, इवन नंद बाबा भी बेहोश हो गए थे उसका विष का प्रभाव से। हाँ, ऐसा विषैला था वो। कहते हैं कि ये विष, ये कालिय, ये और कोई नहीं, हमारे भोग वासना है। भगवान कालिय को पद प्रहार करके, जैसे गोपियां बोल रही है ना, ये काली फन फन के ऊपर आपने पद प्रहार किया था, ऐसे हमारे काम वासना का फन उठा के रहे हैं। हमारे अंदर एक भोग वासना का नाग है, उसके ऊपर फन, उसको उसके फन के ऊपर कुछ लिए पांव देखे ताकि वो फन नष्ट हो, वो सांप नष्ट हो और हमारे हृदय में आपके प्रति शुद्ध प्रेम जागृत हो।
तो कल जगन्नाथ जी भी ऐसा कृपा दृष्टि करेंगे और सब संसार को संजीवित कर देंगे। मेरा पूर्ण विश्वास है कि पतित पावन परम दयालु श्री जगन्नाथ महाप्रभु बलभद्र के साथ जब बाहर आएंगे तब उनके कृपा दृष्टि मात्र से सारा संसार संतप्त जो संसार है उसका आ, निर्वाण लाभ होगा। और हम भक्त लोग भी ISKCON Dhanbad में भगवान का नवो यौवन श्रृंगार दर्शन करेंगे, भोग लगाएंगे और जगन्नाथ के गुणगान करेंगे। मैं आज समय की सीमा खत्म होने के कारण से मैं भक्तों की लीला बोल नहीं पाया, तो हम लोग फिर एक दिन एक लेक्चर शेड्यूल करेंगे, तो हम लोग ये कथा श्रवण करेंगे, या कल भी हो सकता है, कल एक टाइम पे ये कथा हम लोग श्रवण करेंगे, सिर्फ जगन्नाथ के भक्तों की कथा। तो बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का। आप लोग सुखी रहें और कल के लिए प्रिपरेशन लें, जो जो भक्त हमारे यहाँ पे आते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद। Hare Krishna.